तो फिर क्या हालचाल, उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। और फाइनली आपका कल मैथमेटिक्स का एग्ज़ाम है और सारे बच्चे को ये डर रहता है कि भाई मैथ्स का एग्ज़ाम है, कैसे होगा क्या होगा। लेकिन इतना बात आप समझ लो कि आपने जितना जितना भी पढ़ा है द बेस्ट पढ़ाई किया है और जो पढ़ा है वहीं से सवाल लड़ेगा। तो बस मैं आपको मोटिवेट करने के लिए आया हूँ, क्योंकि हर बच्चा जितना भी पढ़ ले लेकिन मैथमेटिक्स का जब सवाल आता है तो उसमें थोड़ी परेशानी होती है। दूसरी बात और मैं बताना चाहूँगा कि कल मैथ का जब एग्जाम है तो आप एग्जाम हॉल में बैठेंगे तो आसान से आसान क्वेश्चन भी रहेगा तो आपका वक्त यूँ ही चला जाएगा, पता ही नहीं चलेगा। इसलिए टाइम मैनेजमेंट भी करना है। और मैं इस वीडियो के एंड में नहीं तो कम्युनिटी पोस्ट में कुछ क्वेश्चन जो है सिलेक्टेड है, कुछ नहीं कर सकते, मतलब ओवरव्यू पूरा एनसीईआरटी का मैंने कुछ क्वेश्चंस का पेज नंबर लिखा है, नीचे पेज नंबर होगा, ऊपर क्वेश्चन होगा, ठीक है ना। उन सारे क्वेश्चन को ओवरव्यू आप देख लेंगे, हो सकता है कि उसमें से बहुत सारा सवाल आप को देखने को मिले एग्जाम हॉल में। और मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि हाँ सारा क्वेश्चन अभी बना ही देना, क्योंकि कल एग्जाम है तो आज कितना बना पाओगे। लेकिन हाँ सारे क्वेश्चन को जब आप देख लोगे ना, जैसे क्वेश्चन देखोगे पेज नंबर इतना का इतना नंबर सवाल है, आप जब देखोगे तो ये बात का आइडिया लग जाएगा कि हाँ कुछ बेहतरीन सवाल है, हाँ इस सवाल को मैं कर सकता हूँ। अगर नहीं अगर समझ में आए तो उसको आप ट्राई कर लेना कि हाँ भाई ऐसे सवाल को ऐसे बनाएंगे, ठीक है। ज़्यादा बस इतना हमको ज़्यादा मुझे कहना नहीं था, बस इतना ही आपको मोटिवेट करने के लिए मैं आ गया। वैसे तो मैं वीडियो बहुत काफ़ी दिनों से नहीं बना रहा हूँ, लेकिन सोचा कि आज आप लोगों को बता दूँ क्योंकि कल आपका मैथमेटिक्स का एग्जाम है। तो फिर से मैं कहना चाहूँगा कि टाइम का थोड़ा सा ख्याल रखिएगा, क्योंकि मैथ के एग्जाम में अक्सर बच्चे का कहना होता है कि सर क्वेश्चन छूट गया। क्वेश्चन छूटता लाजमी है भाई, मैथ्स का एग्जाम है और टाइम कैसे पता कैसे बीत जाता है पता ही नहीं चलता। इसलिए इस टाइम का भी ख्याल रखिएगा। उस एग्जाम हॉल में जो भी इन्विजिलेटर हो उनसे पूछिएगा, पूछते रहिएगा टाइम भैया कितना हुआ, ठीक है। और फिर से कहूँगा मैं कि जो भी मैं क्वेश्चन आपके आपके लिए प्रोवाइड कर रहा हूँ है ना, उसको एक बार गो थ्रू हो जाना है पूरा एनसीईआरटी, नीचे पेज नंबर है, ऊपर क्वेश्चन है। या तो मैं इसमें इस वीडियो में दे दूं, एंड में जोड़ दूं, नहीं तो आप कम्युनिटी पोस्ट में जाकर एक बार जरूर से जरूर देखिएगा, हो सकता है कि इसमें बहुत सारा सवाल जो है आपके बीच देखने को मिले। तो इतना ही मुझे कहना था। वंस अगेन आप सभी को बेस्ट विशेस, अच्छे से लिखिए, एकदम उड़ उड़ के बनाइएगा। चलिए ठीक है, थैंक यू।